हेलो वेलकम बैक टो प्रिया लक्ष्मी बालाजी सेलर दिखाते हैं वाइट खाडी का पाउडर कैसे बनता है देखिए इसमें थोड़ा इस तरह का चूरा बचता है बड़ा बड़ा चंग्स रहता है उसके बाद जो नीचे इस तरह का बचता है उसको मैंने चली में डाला है इसके बाद जो बड़े बड़े पीसेस है उसको इस तरह से एक हेवी मेटर का है यह उसको तोड़ेंगे उसके बाद यह पॉलिखिन लिया है इसे रखेंगे और इस तरह से लकडी का बेलन में हम उसको क्रश करेंगे यह बहुत सॉप्ट होता है हलका सा फ्रेशर लगाने से भी यह पाउडर का फॉर्म ले लेता है बहुत सारे कस्टमर को पाउडर चाहिए होता है तो इसका रखा होता है यह पाउडर करेंगे तो यह सब बेलन को चिपकता है इसलिए इसको हम क्या करेंगे इसके उपर ऐसा प्लास्टिक का थैला रखकर इसको करेंगे तो एक जैसा बेलन चलेगा और पूरा वो पाउडर का रूप में आ जाएगा तो इसको वापीस आप यह चलनी से प्लीन करेंगे मैं इसमें रखती हुए यह पाउडर थोड़े टाइम से बनाएंगे अभी अच्छा फाउडर बनाई यह आप देख सकते हो कितना अच्छा फाउडर बनाया है कि कस्टमर को ओर्डर था फाउडर चीए था उनको तो यह पाउडर बना के दिया मैंने जो छोटे-छोटे बच्चते इस तरह के क्रमर उसका ये पाउडर है एकदम फाइन पाउडर बना है और एक कस्टमर की ऑउडर थी जिसमें वाइट खाड़ी उनको चाहिए था ये बड़ा चंस होता है वाइट का उके और ये पाउडर क्या फॉर्म में है अभी हम इसको क्लीन करेंगे ये पाउडर को चानेंगे इसमें हम दिखाते हैं कैसे करेंगी वह इसको ट्रांसपर करते हैं पेपर लेगिया है उसमें इसको रखा है इसमें हम ट्रांसपर करेंगे इस सी प्लास्टिक में वापिस खिलिन करेंगे इसके कितना ज्यादा पाउडर जो चूरे हमने बेलंस से किया इसको थोड़ा सा ऐसा से करेंगे तो और पाउडर उसमें मिल जाएगा यह देखी हमारा अच्छा खासा पाउडर बनकर वेडी है तो इस तरह से मैं पाउडर बनाएं आप भी बनाना चारते तो इस तरह का पाउडर बना सकते नौन ग्रिटी फ्रेश एंड काफी अर्दी है अर्चा पाउडर लगयोडर पूर्चजा लाओर भी नौन जरे भी आदिनोटा उड़ा जिस मैं पाउडर वे बनाएं इस नौन अर्वडर बना नहीं जड़ा बनाएं हैं वेज़ाद तो अशैंगर उम्री तो बनाएं गड़ादी थांवरा इस अर्वर ऑ्सावार